अगर हमारे पास कुछ संख्याएँ दी गई हों तो हम बिना भाग के कैसे पता करेंगे कि वो चार से कटेंगी या नहीं कटेंगी? तो इसके लिए एक नियम होता है, किसी भी संख्या के अंत की जो दो अंक हैं, अंत के दो अंक, उनसे बनने वाली संख्या, जैसे कि दो और चार, तो यहाँ पे क्या बन गया चौबीस। अगर ये दो अंकों से बनने वाली संख्या चार से कट जाती है पूरी पूरी, तो वो संख्या भी चार से कट जाएगी। जैसे यहाँ पे चौबीस कट जाएगा चार से छः बार में, तो ये संख्या भी चार से कट जाएगी। अब यहाँ पे देखिए अगला वाला, अंत के दो अंक आठ और एक, इससे बनने वाली संख्या इक्यासी, क्या ये चार से पूरी पूरी कटेगी? नहीं, तो इसलिए ये संख्या भी चार से नहीं कटेगी। इसी की जगह अगर ये अस्सी होता तो ये चार से कट जाता, तो ये भी चार से कट जाता। तो या तो अंत की दो संख्याएँ, तो या तो अंत के दो अंक ऐसी संख्या को निर्मित करें, ऐसी संख्या को बनाएँ जो कि चार से पूरी पूरी कट जाए, तो वो संख्या भी कट जाएगी। या फिर अंत में दो जीरो आने चाहिए, दो जीरो या फिर दो से ज़्यादा जीरो, दो शून्य या फिर दो से अधिक शून्य अगर आते हैं किसी संख्या में, तो वो संख्या भी चार से पूरी पूरी कट जाती है। तो इसी तरह अगर हमारे पास कोई संख्या दी गई है और हमें पता करना हो कि वो संख्या आठ से कटेगी या नहीं, तो नियम कुछ कुछ वैसा ही होता है। लेकिन चार के लिए हम अंत के दो अंकों को देखते थे और आठ के लिए अंत के तीन अंकों को देखेंगे। तो यहाँ पे अंत के तीन अंक क्या हैं, दो पाँच छः, तो संख्या बन गई दो सौ छप्पन। क्या ये संख्या आठ से पूरी पूरी कट जाएगी? अगर आप इसे भाग देंगे तो पूरी पूरी कट जाती है। आठ तीन चौबीस और फिर एक हासिल यहाँ जाता तो आठ दूनी सोलह, तो ये संख्या भी आठ से पूरी पूरी कट जाएगी। इसके अलावा अगर किसी संख्या के अंत में तीन शून्य है तो भी वो संख्या आठ से पूरी पूरी कट जाती है। जैसे कि ये संख्याएं भी आठ से पूरी पूरी कट जाएंगी।